हेलो दोस्तों, welcome to zero I S. Zero I S में आपका स्वागत है दोस्तों। तो हम लोग पॉलिटी का रिवीजन कर रहे हैं। हम लोग चार चैप्टर कर चुके हैं, आज हम लोग चैप्टर नंबर पाँच और इसके आने वाले चैप्टर को करेंगे दोस्तों। तो पाँचवा चैप्टर लक्ष्मीकांत का है, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी दोस्तों, जिसको हिंदी में बोलते हैं संघ एवं इसके क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे। तो आपको पता है कि हमारा जो पार्ट वन है कॉन्स्टिट्यूशन का भाग एक है, उसके अनुच्छेद एक से लेकर चार तक भारत में का जो राज्य है और उसका टेरिटरी का क्या क्या एरिया है उससे संबंधित है दोस्तों। तो आर्टिकल वन में कहा गया है कि भारत जो है मतलब इंडिया जो है वो क्या है, राज्यों का समूह है, ठीक है। वो राज्यों का क्या है, समूह है कि जगह क्या है, वो राज्यों का संघ है। तो इंडिया जो यूनियन ऑफ स्टेट है, फेडरेशन ऑफ स्टेट मतलब राज्यों का क्या है, समूह नहीं है, राज्यों का संघ है। तो संघ का मतलब ये होता है कि राज्यों को भारत से अलग होने की मंजूरी नहीं है। साथ ही साथ हमारा जो भारत का संघ वो बना है वो कोई भी एग्रीमेंट के द्वारा दोस्तों नहीं बना है, ठीक है। और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने भा-, भारत को और इंडिया को दोनों एक ही देश है ऐसा माना है, ठीक है। साथ ही साथ हमने यूनियन शब्द इसलिए चुना, क्यों चुना हमने बता दिया। पहला कि भारत का जो फेडरेशन है, भारत जो दोस्तों हमारा जो संघ बना हुआ है, ठीक है, वो कैसे है, वो कोई भी एग्रीमेंट के द्वारा नहीं बना है, ना ही हम लोगों ने बस सिर्फ आपको प्रशासनिक सुविधा के लिए इस तरह से एक बड़ा सा देश को छोटे-छोटे राज्यों में जो है डिवाइड कर लिया। राज्य पहले भी था, बाद में भी था, कोई भी एग्रीमेंट के द्वारा जो है राज्य का निर्माण नहीं हुआ है, ना ही राज्यों को परमिशन है कि वो भारत के संघ से अलग होने का। तो अगर हम बात करें कि आर्टिकल वन में टेरिटरी ऑफ इंडिया के बारे में लिखा गया है, ठीक है। तो भारतीय क्षेत्र को मतलब क्या होता है, भारतीय क्षेत्र का मतलब है इसमें राज्यों का क्षेत्र है, ठीक है, इसमें केंद्र शासित प्रदेश हैं और इसमें बहुत सारे एरिया भी शामिल है जो फ्यूचर में भारत सरकार उस जिसको एक्वायर कर सकता है। तो हम बोल सकते हैं कि जो यूनियन ऑफ स्टेट है उसमें सिर्फ और सिर्फ कौन आएगा कि राज्य आएगा, सिर्फ और सिर्फ कौन आएगा, राज्य आएगा। उसमें आपको केंद्र शासित प्रदेश भी नहीं आते हैं। लेकिन टेरिटरी ऑफ इंडिया की जब हम बात करेंगे, भारत के क्षेत्र का बात करेंगे, तो उसमें राज्य भी आएंगे, उसमें केंद्र शासित प्रदेश भी आएंगे और उसमें बहुत सारे एरिया भी आएंगे जिसको भारत फ्यूचर में कैप्चर कर सकता है। तो इस तरह से हम लोगों ने अट्ठाईस स्टेट को बनाया और पहले नौ केंद्र शासित प्रदेश था, अब जो है अट्ठाईस स्टेट और आठ जो है केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिसमें लगभग सभी राज्य बराबर है। लेकिन कुछ हम राज्यों को हम लोगों ने विशेष अधिकार का दर्जा दिया है, जैसे उसके लिए कुछ विशेष प्रावधान कॉन्स्टिट्यूशन में हमारा जो भाग इक्कीस है उसके तहत विशेष प्रावधान दोस्तों किया गया है, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा एंड कर्नाटक। इसके पहले जम्मू कश्मीर को भी स्पेशल स्टेटस था, लेकिन वो स्टेटस खत्म हो गया। साथ ही साथ हमने फिर पांचवी अनुसूची में दस राज्यों को कवर किया है और छठी अनुसूची में हमने असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम को भी विशेष प्रावधान किया है।
बाकी अगर नॉर्मल बात में हम बात करें तो हम लोग भारत का सभी राज्य जो है वो बराबर है, लेकिन हाँ किसी राज्य को हम लोग अच्छे से सुधार करने के लिए वहाँ पे अनुसूचित जाति, जनजाति और उनका कल्याण करने के लिए हम लोग उनके लिए कुछ विशेष उपबंध किए हैं। तो अगर हम तो मैंने बता दिया आपको कि टेरिटरी ऑफ इंडिया में राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और वो सारे भी एरिया शामिल होते हैं जिसको भारत फ्यूचर में कैप्चर कर सकता है, ठीक है। और वहीं यूनियन ऑफ इंडिया की जब सब बात करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ इसमें राज्य जो है उसमें शामिल होता है, इसमें आपको केंद्र शासित प्रदेश और इसमें जो है आपका वो सारे एरिया जो फ्यूचर में भारत कैप्चर कर सकता है उसको जो है कवर नहीं किया जाता है। अगर हम बा, बात करें कि यूनियन टेरिटरी क्या होता है तो या एक्वायर्ड टेरिटरी, देखो कोई भी केंद्र शासित प्रदेश होगा या वैसा एरिया जिसको भारत भविष्य में कैप्चर करेगा वो डायरेक्ट और डायरेक्ट डायरेक्टली डायरेक्टली केंद्र शासित केंद्र सरकार के द्वारा जो है वो एडमिनिस्टर जो है प्रशासन उसका किया जाता है, ठीक है। समझ में आया इतना? तो डायरेक्ट जो है उसको केंद्र सरकार सरकार जो है क्या करती है दोस्तों, प्रशासन करती है। भारत एक पता है कि सोवरेन स्टेट है। सोवरेन स्टेट का क्या मतलब है कि फ्यूचर में जो है कोई भी एरिया को कैप्चर कर सकता है और कोई भी एरिया भारत का किसी को दे सकता है, और जो भी ये काम करेगा वो अंतर्राष्ट्रीय कानून के द्वारा, जैसे सीजेशन, ठीक है, हस्तांतरण या संधि के अनुसार खरीद, उपहार या लीज के आधार पे या व्यवसाय के आधार के पे जो है ये सारा चीज़ एरिया किसी को दे भी सकते हैं और किसी एरिया ले भी सकते हैं। जैसे इंडिया ने जो है कुछ एरिया को, कुछ टेरिटरी को हमने एक्वायर किया है, लिया है, जैसे दादरा नगर हवेली, गोवा दमन एंड दीव और पौंडीचेरी और सिक्किम, ये सारा जो एरिया है संविधान के लागू होने से पहले हम लोग जो है शामिल कर लिए थे भारत में। जैसे दादरा नगर हवेली, दमन दीव, ये सब हमने किससे लिया, पुर्तगाली से, गोवा भी लिया, पौंडीचेरी लिया आपका किससे, फ्रांस से, और सिक्किम जो था यहाँ पे पहले दूसरा राजा हुआ करता था, उसके बाद हम लोगों ने उसको कैप्चर किया और भारत में उसको शामिल किया। तो आर्टिकल जो दो है दोस्तों, ये भारत को परमिशन देता है कि भारत के पार्लियामेंट को परमिशन देता है कि फ्यूचर में कोई भी एरिया का जो बाहर है, जो भारत का पार्ट नहीं है, उसको इंडिया के में वो शामिल कर सकता है, ठीक है। तो आर्टिकल टू जो है दो पावर देता है पार्लियामेंट को। पहला ये कि हम कोई भी नया नया एरिया को भारत में नए स्टेट के रूप में स्थापित कर सकते हैं। साथ ही साथ नए, एक तो यह कि कोई एरिया पहले से है उसको आप शामिल कर लो जो पहले से था, और प्लस वो एरिया का शामिल कर लो लेकिन उसको एक राज्य का दर्जा दे दो या केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दो, तो ये भी हम कर सकते हैं। तो ये ठीक है, समझ रहे हो। और कोई भी एरिया को जब हम कैप्चर करेंगे तो उसको हम राज्य बनाएंगे या केंद्र शासित प्रदेश बनाएंगे, ये सारा चीज़ जो है पार्लियामेंट पे डिसाइड होता है, ठीक है, समझ रहे। तो आर्टिकल टू में दो चीज़ बोला गया है कि पहले से जो इस्टेब्लिश था उसको डायरेक्ट शामिल कर लिया, या पहले से कोई एरिया को शामिल कर लिया और फिर इसका नाम हम लोग चेंज करके कुछ केंद्र शासित प्रदेश या राज्य का दर्जा दे सकते हैं। ये आर्टिकल टू कहलाता है दोस्तों। तो आर्टिकल टू उन सारे क्षेत्रों को से संबंधित है जो पहले पास्ट में फ्यूचर का पार्ट नहीं था, इंडिया का पार्ट नहीं था, लेकिन बाद में उसको इंडिया ने अपने में एडमिशन कर लिया, इंडिया ने उसको अपने में क्या कर लिया दोस्तों, इस्टेब्लिश कर लिया, ठीक है। उसको बोलते हैं अनुच्छेद दूसरे के तहत। और आर्टिकल तीन जो है हमको पावर देता है कि पहले से जो एरिया भारत में था लेकिन उसका हम लोग नाम चेंज कर रहे हैं, उसका एरिया चेंज कर रहे हैं, ठीक है, उसका बाउंड्री एडजस्ट कर रहे हैं। तो हम बोल सकते हैं कि आर्टिकल दो जो है वो बाहर से संबंधित है, बाहर वाले चीज़ को अंदर करना। आर्टिकल तीन जो है वो इंडिया का इंटरनल जो है रीऑर्गेनाइजेशन करने से संबंधित आर्टिकल हमारा तीन। सिंपल हो गया, समझ में आ गया। अब हम देखेंगे कि पार्लियामेंट का क्या क्या पावर है आर्टिकल तीन के तहत जो है राज्यों के लिए। तो ये क्या आर्टिकल तीन जो है पार्लियामेंट को पावर देता है कि वो कोई भी नया राज्य जो भारत में नहीं था पहले वो बना सकता है, दो राज्यों को जोड़ सकता है, एक राज्य को कितना भी राज्य बना सकता है, एक राज्य का एरिया चेंज कर सकता है, एक एरिया का नाम चेंज कर सकता है, ठीक है, दो केंद्र शासित प्रदेश को जोड़ सकता है, सारा चीज़ जो है आर्टिकल तीन हम लोग को अलाउ करता है, ठीक है, समझ गए। तो आर्टिकल तीन के तहत जो भी चीज़ लाया जाता है सबसे पहले कानून के द्वारा वो राज्य के रीऑर्गेनाइजेशन पुनर्गठन किया जाएगा। उसके लिए आपको राष्ट्रपति से बिल लाने से पहले राष्ट्रपति से पूर्व परमिशन की दोस्तों ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और जब राष्ट्रपति एक बार परमिशन दे दिया तो जो भी हम बिल लेके आते हैं उसको हम उस जिस राज्य का हम लोग रीऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं उसके विधानसभा को दोस्तों हम भेजते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले राष्ट्रपति की पूर्ण मंजूरी के साथ सदन में पेश किया जाता है और उसके बाद उसके पहले जो है जो राष्ट्रपति होगा उस अध्यादेश को, ठीक है ना, उस आपका जो है प्रपोजल को विधानमंडल के पास बस भेजेगा। विधानमंडल के पास, विधानमंडल उस प्रस्ताव को कुछ रोक वोक नहीं सकता, वो नहीं भी पास करेगा तो भी माना जाएगा कि कुछ समय आपको फिक्स समय दिया जाएगा कि इतना समय में आप बताइए स्टेट लेजिस्लेचर कि आप क्या चाहते हैं, और आपका बस हम पूछने के लिए उससे पूछ रहे हैं, वो कुछ भी परमिशन देगा या कुछ भी बोलेगा उसका बात जो है वैलिड नहीं होगा। अगर पार्लियामेंट चाहेगा तो उसके आदेश को अपोजिट करके भी हम जो है राज्य को बना सकते हैं, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि राज्य का जो ये जो राज्य का जो अस्तित्व है वो सिर्फ और सिर्फ केंद्र जो पार्लियामेंट पे डिसाइड करता है। पार्लियामेंट चाहेगा तो वो राज्य को तोड़ सकता है, नाम चेंज करता है, वो सारा चीज़ जो है पार्लियामेंट पे डिपेंड होता है। तो जो भी बिल जाता है आपका विधानसभा में, तो प्रेसिडेंट हो या पार्लियामेंट हो, उसका क्या विचार है उसे कोई भी उसको लेना देना नहीं है। तो राष्ट्रपति या संसद जो है राज्य विधानमंडल के मत को मानने के लिए बाध्य नहीं है, उसे वो स्वीकार भी कर सकता है और उसे भी अस्वीकार भी कर सकता है, ठीक है, समझ रहे हो। और बार बार जब हम नया कुछ चेंज अगर कर रहे हैं उसमें बिल में, तो बार बार हमको जो है वो नया बिल को विधानसभा में भेजने की ज़रूरत नहीं है। एक बार हमने भेज दिया तो भेज दिया, बार बार ज़रूरी नहीं है कि भेजते रहो, ठीक है, समझ में आ रहा है। और अगर कोई यूनियन टेरिटरी है उसका अगर हम एरिया फेरिया चेंज कर रहे हैं तो उसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि वो वाला बिल को हम जो है उस विधानसभा के आसपास भेजेंगे, पार्लियामेंट जो है अपने से कर सकती है, समझे। तो यूनियन टेरिटरी के लिए वो बिल भेजने की ज़रूरत नहीं है विधानसभा में। मान लो हम दिल्ली का कोई चेंज कर रहे हैं तो दिल्ली के लिए उस बिल को भेजने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो, याद रखिएगा। लेकिन वही केंद्र शासित प्रदेश के अगर हम राज्य के लिए रहे हैं तो बिल को जो है भेजने का ज़रूरत पड़ेगा पार्लियामेंट को, विधानसभाओं को, ठीक है। लेकिन समझ रहे हो, लेकिन उसका आदेश को मानने की ज़रूरत नहीं है पार्लियामेंट को, राष्ट्रपति बिना उसके आदेश को माने ही बिल को आगे बढ़ा सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो। तो कॉन्स्टिट्यूशन दोस्तों पावर देता है भारत के पार्लियामेंट को कि वो कोई भी राज्य का जो है मानचित्र को पुनर्निर्धारण कर सकता है, ठीक है। तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन राज्यों को गारंटी नहीं देता है कि इसका अस्तित्व क्या होगा, वो सारा चीज़ जो है पार्लियामेंट पे डिपेंड कर रहा है। पार्लियामेंट चाहेगा तो उस राज्य को कोई भी बाउंड्री फाउंड्री चेंज कर सकता है। इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि राज्य का जो अस्तित्व है वो हमारा पार्लियामेंट पे डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन अगर अमेरिका में बात करेंगे तो अमेरिका में आप जो है राज्य का बाउंड्री जो है अमेरिका का जो फेडरल गवर्नमेंट है वो चेंज नहीं कर सकती है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि इंडिया जो है वो क्या है, indestructible union of destructible states. मतलब हम बोल सकते हैं कि भारत क्या है दोस्तों, भारत जो है विभक्त राज्यों का विभाज्य संघ। मतलब आप यूनियन को तोड़ नहीं सकते, मतलब भारत को छोड़ के कोई नहीं जा सकता है, लेकिन राज्य को हम जो है नाम ताम चेंज करके एरिया फेरिया चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि इंडिया जो है वो क्या है, indestructible union of destructible state है। राज्य को आप डिस्ट्रक्ट कर सकते हो, तोड़ सकते हो, लेकिन आपका जो संघ है उसको नहीं तोड़ सकते हो, ठीक है। वहीं अगर वहीं अगर हम अमेरिका की बात करें तो अमेरिका क्या है, डिस्ट्रक्टिव। अमेरिका क्या है दोस्तों, अमेरिका जो है वो आपका indestructible union of of indestructible state. America में आप राज्यों को भी नहीं तोड़ा जा सकता है और ना ही राज्य जो है केंद्र को तोड़ सकते हैं, ठीक है। अमेरिका में अगर केंद्र सरकार चाहे, ठीक है, तो राज्यों को तोड़ा नहीं जा सकता, राज्य का बाउंड्री फाउंड्री चेंज नहीं किया जा सकता। जो एक बार राज्य अमेरिका में बन गया वो बन गया, ठीक है। लेकिन इंडिया में राज्यों का नाम फार्म चेंज कर सकते हो, एरिया चेंज कर सकते हो, तो और लेकिन दोनों में चाहे वो इंडिया हो या अमेरिका हो, वहाँ का यूनियन को राज्य छोड़ के अलग नहीं जा सकता है। तो दो, दोनों में यूनियन तो इनडिस्ट्रक्टेबल है, यूनियन क्या है वहाँ पे अविभाज्य संघ है दोनों जगह। लेकिन अमेरिका इंडिया में क्या है कि राज्य जो है उसको आप क्या कर सकते हो, वो टूट सकता है, ठीक है। तो इंडिया में क्या है, विभक्त राज्यों का अविभाज्य संघ, और अमेरिका में क्या है अविभाज्य राज्यों का अविभाज्य संघ दोस्तों, ठीक है। तो ये हमने आर्टिकल दो देख लिया जो भारत के बाहर से संबंधित है, आर्टिकल तीन देख लिया जो भारत के इंटरनल रीऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है। उसके बाद आर्टिकल चार क्या बोल रहा है, आर्टिकल चार ये बोल रहा है कि कोई भी चेंज अगर हम करेंगे आर्टिकल दो में या आर्टिकल तीन में तो ये संविधान संशोधन जो है आर्टिकल 368 के तहत नहीं कहा जाएगा। मतलब आर्टिकल दो या तीन के तहत जो भी चीज़ आप कर रहे हो वो आर्टिकल 368 के अंडर नहीं आएगा। और आर्टिकल 368 में आता है मतलब स्पेशल मेजोरिटी विशेष बहुमत से आता है, और उसके अंदर मैंने अगर आर्टिकल दो तीन नहीं आ रहा है जो आर्टिकल चार हमारा कह रहा है, इसका मतलब हम सिंपल मेजोरिटी साधारण बहुमत से जो है नए राज्यों का गठन कर सकते हैं, नाम वाम बाउंड्री फाउंड्री चेंज कर सकते हैं, और बाहर से भी हमें कुछ अगर कोई किसी एरिया को शामिल करना है तो वो भी सिंपल मेजोरिटी से हो जाएगा। समझ में आया? तो उसके बाद आप देख रहे हो कि पार्लियामेंट को कानून है कि वो राज्य को नाम वाम चेंज करना है बाहर से चीज़ों को लाने में। तो क्या आर्टिकल तीन के तहत पार्लियामेंट को ये पावर है कि, कि वो किसी एरिया को किसी विदेश को विदेशी देश को दे भी सकता है? तो ये क्वेश्चन गया 1960 में बेरूबारी यूनियन केस में, ठीक है। बेरूबारी जो है पहले बंगाल का पार्ट था, वेस्ट बंगाल का पार्ट था, वो पाकिस्तान को दे दिया गया था, ठीक है। तो बहुत विरोध हुआ क्योंकि आर्टिकल तीन का प्रयोग करके दिया गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई देख, पार्लियामेंट के पास पावर तो है किसी भी एरिया को बाउंड्री चेंज करने का, तो क्या वो किसी एरिया को दे भी सकता है, विदेशी एरिया को भी दे सकता है आर्टिकल हमारा मतलब नॉर्मल प्रोसेस से?
ठीक है। तो देखो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि नहीं भाई, जो आर्टिकल तीन के तहत अगर कोई भी एरिया विदेश को दिया जाता है तो वो इसमें शामिल नहीं है। अगर कोई भी हम देना चाहते हैं, किसी भी एरिया को विदेशी विदेशी को देना चाहते हैं तो वो आर्टिकल 368 मतलब विशेष बहुमत से ही दे सकते हैं, आर्टिकल तीन के तहत आप उसको नहीं दे सकते हो। समझ में आ रहा है? तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि आर्टिकल 368 में ही संशोधन करके भारत जो है किसी भी देश को अन्य देश को जो है दे सकता है, वो आर्टिकल तीन के अंतर्गत नहीं आएगा, वो आर्टिकल 368 के अंडर में आएगा। हम किसी एरिया को अगर किसी को देना चाहते हैं तो नॉर्मल केस में, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ उनहत्तर में ये भी बोल दिया है, ठीक है, कि अगर कोई बाउंड्री का विवाद है, सीमा का विवाद है, ठीक है, तो उसके लिए कोई संविधान संशोधन का भी ज़रूरत नहीं पड़ता है। पार्लियामेंट जो है खुद से एग्जीक्यूटिव एक्शन से, मतलब सरकार जो है सिर्फ और सिर्फ आपका कार्यपालिका द्वारा जो है नॉर्मल तरीका से दे सकती है। मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि मान लो ये कोई एरिया है और ये कोई मान लो बाउंड्री का डिस्प्यूट है आपका, ये मान लो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में बाउंड्री का डिस्प्यूट है, बाउंड्री का सीमा विवाद है, तो भारत इस एरिया को डायरेक्ट इसको दे सकता है, इसके लिए संविधान संशोधन का जरूरत नहीं है। लेकिन मान लो हम बाउंड्री विवाद नहीं है, फिर भी किसी एरिया को देना चाहते हैं किसी देश को, तो उसके लिए हम आर्टिकल 368 के तहत संविधान संशोधन करना पड़ेगा, ये याद रखिए आप, ठीक है। समझ रहे हो, ध्यान से सुनते जाइएगा, सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा, कोई डाउट नहीं होगा दोस्तों। तो हम लोगों ने बंगाल, ये बांग्लादेश के साथ जो हमारा बाउंड्री का जो एरिया का इनक्लेव का किया, तो इसमें हम लोगों ने बाउंड्री डिस्प्यूट के लिए नहीं किया। हम लोगों ने दोस्तों इसमें बाउंड्री डिस्प्यूट के लिए नहीं किया। आपको पता है कि भारत और बांग्लादेश पहले एक ही था, है ना, उसको ईस्ट पाकिस्तान बोलते तो पहले वही था। तो हम लोगों ने उसको चेंज करने के लिए क्या था कि कुछ एरिया पहले यहाँ पे था और कुछ एरिया जो है यहाँ पे था। इससे क्या होता था, बांग्लादेश और इंडिया में जो है क्या होता था, दिक्कत होती थी वहाँ के लोगों को, उसको पता नहीं चलता था वो इंडिया का है कि बांग्लादेश का है, ठीक है। तो इस तरह से, इस तरह से करके भारत ने 111 इनक्लेव को, भारत ने 111 विदेशी अंतः क्षेत्र जिसको इनक्लेव बोलते हैं उसको बांग्लादेश को दिया जो भारत का था, और बदले में बांग्लादेश ने इक्यावन क्षेत्रों को दिया, ठीक है, समझ रहे हो। तो इसमें जो है बस सीमा का विवाद था, ठीक है, सीमा सॉरी इसमें सीमा का विवाद नहीं था, इसलिए एग्जीक्यूटिव एक्शन से नहीं हुआ। इसको हम लोगों ने आर्टिकल 368 के अंदर जो है इनक्लेव को एक्सचेंज किया, ठीक है। तो हमने ऊपर बताया कि अगर सीमा का विवाद के लिए करना है, अगर एरिया को चेंज एक्सचेंज करना अदला बदली, तो आपको सिंपल एग्जीक्यूटिव मतलब कार्यकारी क्रिया के द्वारा हो जाएगा, कानून लाने की जरूरत नहीं है, पार्लियामेंट में मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में संशोधन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन वही आप किसी एरिया को आप दे रहे हो किसी को, सीमा विवाद का वो इशू नहीं है, ठीक है, तब उसको आर्टिकल 368 के तहत करना पड़ेगा, जैसे हमारा हम लोगों ने एक सौ सौवां संविधान संशोधन 2015 में करके बाउंड्री मतलब जो इनक्लेव है उसको अदला बदली की है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे हम देखते हैं कि किस तरह से भारत में जो राज्य का उदय हुआ और किस तरह से केंद्र शासित प्रदेश का दोस्तों उदय हुआ, ठीक है। तो आपको पता है कि जो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट था, ठीक है, हमारा जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस था, उसके तहत जो है राज्यों को तीन कैटेगरी में दोस्तों डिवाइड किया गया था, ठीक है। एक था ब्रिटिश प्रांत जो डायरेक्ट जो है ब्रिटिश सरकार के अंदर में आता था, और दूसरा था हमारा प्रिंसली स्टेट। जब देश आज़ाद हुआ था तो दो तरह का प्रांत था, एक था राज, ये राजा रजवाड़ा के अंदर जो देसी रियासत जो राजा राजा के राज्य के शासन के अधीन था, लेकिन ब्रिटेन का राजशाही से उसका संबंध था, और दूसरा था ब्रिटिश प्रोविंस जिसमें डायरेक्टली रूल था किसका, ब्रिटेन का सरकार का। तो इंडियन जब इंडिपेंडेंस एक्ट आया दोस्तों तो इसने पावर दे दिया कि इंडिया और पाकिस्तान दो बनेगा, और बाकी जो प्रिंसली स्टेट है उनको ये बोल दिया गया कि आप जो है या तो इंडिया ज्वाइन करिए उसके, या तो फिर पाकिस्तान ज्वाइन कीजिए, या फिर स्वतंत्र रहें। तो इस तरह से टोटल पाँच सौ बावन जो था वो देसी रियासत था जो भारत के भौगोलिक सीमा के अंदर था। इसमें से पाँच सौ उनचास जो था वो भारत को ज्वाइन कर लिया था, तीन जो है ज्वाइन नहीं किए थे, हैदराबाद, जूनागढ़ और कश्मीर। बाद में ये भी लोग भी जो है ज्वाइन कर लिए। जैसे हैदराबाद को हम लोगों ने पुलिस कार्रवाई के द्वारा शामिल किया, हम लोगों ने जूनागढ़ में क्या करवाया, रेफरेंडम करवाया, जनमत संग्रह कर, जनमत करवाया, और कश्मीर में हम लोग इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के द्वारा, विलय पत्र के द्वारा भारत में शामिल किया गया। इस तरह से 1950 तक आते आते भारत में सभी जो है राजा रजवाड़ा भारत में शामिल हो गए थे। और 1950 में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जितने भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश थे उनको चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया था, part A, part B, part C और पार्ट डी, ठीक है। और तीनों मिला के, चारों मिला के वो टोटल उनतीस थे। पार्ट ए में कौन था वो थोड़ा सा देख लीजिए, बस उतना मोटा मोटा उतना याद करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह से शामिल किया गया था 1950 में, ठीक है। तो बस मोटा मोटा याद रखिए, बस पार्ट याद रखिए। पार्ट डी में जो था वो अंडमान निकोबार था, ठीक है। और पार्ट ए में आप समझ लो कौन कौन था, भाग एक में असम, बिहार, बम्बई, मद्रास, एमपी, उड़ीसा, पंजाब और यूपी। भा, भाग खा में जो था वो हैदराबाद, जम्मू कश्मीर, मध्य, मध्य भारत, मैसूर, पटियाला, पूर्वी पंजाब, राजस्थान, सौराष्ट्र, त्रावणकोर, कोचीन। और पार्ट सी में था अजमेर, भोपाल, बिलासपुर, कूच बिहार, कुर्ग, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, सौराष्ट्र, ठीक है। तो अब मोटा मोटा याद रखो, पार्ट चार जो हमारा चार को कैटेगरी था, चार सेक्शन था, चार भाग था, और हर भाग में जो है कुछ कुछ एरिया था, कुछ क्षेत्र था, और अंडमान निकोबार डी में था। तो इस तरह से जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 1950 में दोस्तों बन के तैयार हुआ तो उस समय कॉन्स्टिट्यूशन ने राज्यों को जो है चार कैटेगरी में डिवाइड किया, part A, part B, part C और पार्ट डी। और टोटल मिला के कितने थे, उनतीस थे, ठीक है। पार्ट डी में आपका जो है कौन था, अंडमान निकोबार, बस मोटा मोटा याद रखना है, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि राज्य जो है विद्रोह करने लगा, क्योंकि भाषा को बस राज्यों को ऐसा ही कोई मतलब से बिना मतलब के जो है अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड किया, इसमें उनका कल्चर का, उनके, उनका लैंग्वेज का जो है डिमांड रखे बिना उसको रीऑर्गेनाइज की, किया जाने लगा, ठीक है, समझ रहे हो। तब फिर क्या हुआ, लोग जो है डिमांड करने लगे भाई हमको भाषा के आधार पे करो। इसके लिए धार आयोग बना, धर आयोग बना और जेबीपी समिति बना, ठीक है, समझे। तो हम लोगों ने प्रिंसली स्टेट को जो ऑर्गेनाइज किया ग्रुप ए बी सी और डी में, part A part B part C और पार्ट डी में, वो अपने मन से बस प्योरली एडमी एडहॉक अरेंजमेंट किए, ठीक है। ये विशुद्ध रूप से अस्थायी व्यवस्था थी, ठीक है। इससे क्या हुआ, लोग जो है खासकर साउथ इंडिया से डिमांड करने लगे कि भाषा के आधार पे जो है, लैंग्वेज के आधार पे हमको जो है क्या करो, अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करो भाषा के आधार पे, ठीक है। तो फिर जाके जून 1948 में सरकार ने एक समिति बनाया जिसका नाम है लिंग्विस्टिक प्रोविंस कमीशन, भाषाई प्रांत आयोग के नाम से बनाया 1948 में, ठीक है। इस इसके जो हेड थे इस समिति के वो थे एस के धर। कौन था? एस के धर। इसने अपना रिपोर्ट 1948 में ही पेश कर दिया, ठीक है, दिसंबर 1948 में। और इस रिपोर्ट में इसने ये बोला कि हम जो है राज्यों को हमें बांटना चाहिए एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के अनुसार, मतलब प्रशासनिक सुविधा के अनुसार बांटना चाहिए, ना कि भाषा के आधार पे, ठीक है। तो और भी फिर विरोध होने लगा, ठीक है। तो फिर सरकार ने फिर एक और समिति बनाया जिसका नाम था कांग्रेस समिति, लिंग्विस्टिक प्रोविंस कमेटी, जो कांग्रेस ने बनाया था दिसंबर 1948 में। इसको जेबीपी समिति बोलते हैं। इसमें तीन लोग थे, जवाहरलाल नेहरू, जे से जवाहरलाल नेहरू, बी से वल्लभ भाई पटेल और पी से पट्टाभी सीतारमैया। ये भी उन्नीस सौ उनचास में जो अपना रिपोर्ट दिया और इसने भी जो है रिजेक्ट कर दिया कि औपचारिक रूप से रिजेक्ट कर दिया कि जो है भाषा के आधार पे राज्यों का गठन नहीं होना चाहिए। तो फिर जाके आप चूँकि कांग्रेस की समिति थी उसने रिजेक्ट कर दिया था, फिर जो है कांग्रेस के राज्यों से बहुत ही विरोध होने लगा, ठीक है। और फिर जाके एक व्यक्ति थे जिनका नाम था पोटी श्रीरामुलु, वो आंध्र प्रदेश के थे, ठीक है। उन्होंने डिमांड रख लिया, एक ये कांग्रेस के एक नेता थे, इन्होंने डिमांड रख लिया उन्नीस सौ तिरपन में कि जो है हमको जो है आंध्र प्रदेश का चाहिए, ठीक है, क्योंकि पहले मद्रास था तो वो बोलते थे कि जो तेलुगु वाला एरिया है उसको अलग कर दो आप मद्रास से, ठीक है। इसके लिए उन्होंने छप्पन दिन तक भूख हड़ताल किया और उनकी डेथ से मृत्यु हो गई। फिर जाके भारत सरकार को मजबूरन बस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में जो है, अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन करना पड़ा मध्य मद्रास को अलग करके। तो याद रखिए स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन करने से पहले ही स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन जो एक्ट आया वो उन्नीस सौ छप्पन में आया, सातवां संविधान संशोधन से। उसके बहुत पहले, उसके तीन साल पहले ही आंध्र प्रदेश को जो है मद्रास से अलग करके हम लोग बना चुके थे। अब तेलुगु लोगों के लिए जो है बन गया था आपका क्या भाषा के आधार पर राज्य आंध्र प्रदेश। तो फिर जो है अब उसी के तर्ज पे बहुत सारे राज्य जो है डिमांड करने लगे। महाराष्ट्र डिमांड करने लगा कि मराठी लोगों के लिए अलग बनाओ, गुजराती लोगों के लिए अलग बनाओ, गुजरात वाले बोलने लगे, पंजाब हरियाणा वाले अपने अलग बोलने लगे, पंजाबी वाले को अलग करो, हिंदी वाले को अलग करो, ठीक है। तो इस तरह करके डिमांड होने लगा, ठीक है। तो फिर जाके सरकार ने तीन लोगों का जो है एक समिति बनाया, फजल अली समिति, जिसमें जो है तीन लोग थे। एक तो फजल अली इसके हेड थे, इसके अलावा के एम पन्निकर और एच एन कुंजरू भी थे। इन्होंने अपना रिपोर्ट 1955 में जो है दिया।
और इसने ये बोला कि देखो भाई, भाषा के आधार पे आप तो बांट सकते हो, लेकिन सिर्फ भाषा के आधार पे ही हमको जो है राज्यों को इस तरह से नहीं बांटना चाहिए कि एक भाषा मतलब एक राज्य, इस आधार पे हमको नहीं बांटना चाहिए। जब भी हम राज्यों का पुनर्गठन करें तो साथ ही साथ हमको चार चीज़ों का ध्यान रख के करना चाहिए, जिसमें भाषा तो हो, साथ ही साथ और भी चीज़ हो। क्या क्या हो, तो इसने बोला देश का एकता अखंडता को भी हमको ध्यान में रख के राज्यों का पुनर्गठन करना चाहिए। हम लोग लिंग्विस्टिक और कल्चरल होमोजेनिटी मतलब भाषाई और सांस्कृतिक एकरूपता का ध्यान देना चाहिए। हम लोग को financial, economic and administrative consideration मतलब वित्तीय, आर्थिक और प्रशासनिक तर्क देखना चाहिए। और हम लोग को प्लानिंग एवं promotion of the welfare of the people और जन कल्याण के लिए लोगों का कल्याण भी हो उसके बारे में भी ध्यान देना चाहिए। तो इस तरह से सरकार खुद ही बोल रहा है कि भाषा के आधार पर कर लो लेकिन और भी चीज़ करो। तो फिर जाके सरकार जब स्वीकार कर लिया तो फिर सातवां संविधान संशोधन हम लोगों ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में किया और उसके द्वारा हम लोगों ने जो है सोलह राज्य बनाया और तीन तीन जो है केंद्र शासित प्रदेश बनाया सातवां संविधान संशोधन को करके। तो इस तरह से हम लोग जो है उन्नीस सौ छप्पन में इतने सारे राज्यों को बना दिया भाषा के आधार पर। आंध्र प्रदेश बनाया, असम, बिहार, बॉम्बे, जम्मू कश्मीर, केरल, एमपी, मद्रास, मैसूर, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, यूपी, वेस्ट बंगाल। और हम लोगों ने यूनियन टेरिटरी अंडमान निकोबार, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, लक्षद्वीप, मिनिकॉय, अमनदीप, अमनीदीव, मणिपुर और त्रिपुरा। तो आप देख सकते हो कि हिमाचल प्रदेश जो है हमारा जो मणिपुर है और जो त्रिपुरा है ये पहले यूनियन टेरिटरी केंद्र शासित प्रदेश था, ये आप याद रखिएगा। बाद में जाके ये क्या बनता है, पुनः पुनः मतलब कंप्लीट राज्य होल स्टेट का इसको दर्जा मिलता है। समझ में आया? तो जो part A, part B, part C और पार्ट डी में हम लोगों ने डिवाइड किया था, ठीक है, वो जो है वो ख़त्म हो गया। अब हम लोग राज्यों को टोटल उसमें हम लोग जो है कितने राज्य बना दिए हम लोग जो है, तो कमीशन ने ये बोला था दोस्तों टोटल सोलह और तीन राज्य, तीन केंद्र शासित प्रदेश बनाने के लिए। लेकिन जब हम लोग सातवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन में किए, राज्य का पुनर्गठन आयोग अधिनियम जब हम लोगों ने बनाया सातवां संविधान संविधान संशोधन करके उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है, तो जो भाग का ख ग था उसको हम लोगों ने दोस्तों ख़त्म कर दिया, ठीक है। अब हम लोग क्या बना दिए, चौदह स्टेट बना दिए और छः केंद्र शासित प्रदेश बना दिए, एक जो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को तैयार हो गया, ठीक है। तो स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो उन्नीस सौ छप्पन था उसने जो है नया नया राज्य बनाया, जैसे केरला बनाया, ठीक है, जो त्रावणकोर को कोचीन स्टेट के साथ मर्ज करके मद्रास को मर्ज करके बनाया, मद्रास मालाबार जो कोस्ट था मद्रास को उसके बनाया, साउथ कन्नड़ का जो कसरगोड था उसके बनाया। फिर उसके बाद हम लोगों ने तेलुगु स्पीकिंग जो एरिया था हैदराबाद का और आंध्र प्रदेश का मिला के उसको आंध्र आंध्र प्रदेश बना दिया। हम लोगों ने मध्य प्रदेश विंध्या को भोपाल को मिला के मध्य प्रदेश बना दिया। हम लोगों ने सौराष्ट्र और कच्छ को मिला के बॉम्बे का एरिया बना दिया। हम लोगों ने कुर्ग और जो मैसूर का एरिया था उसको मैसूर बना दिया। हम लोगों ने पटियाला और जो हमारा पेप्सू एरिया था उसको पंजाब बना दिया। हम लोग अजमेर को राजस्थान बना दिए। तो इस तरह करके हम लोग बनाए हैं दोस्तों, ठीक है, समझ में आ रहा है।
तो ये सारा चीज़ है। साथ ही साथ हमने लक्षद्वीप और मिनिकॉय और अमनी द्वीप को मद्रास से अलग करके उसको एक यूनियन टेरिटरी बना दिया दोस्तों, ठीक है। तो ये था उन्नीस सौ छप्पन तक क्या हुआ। उन्नीस सौ छप्पन के बाद फिर अब क्या हुआ, और भी लोग डिमांड करने लगे और भी लोगों ने विद्रोह किया कि भाई अब जो है भाषा के आधार पे हमको भी चाहिए, भाषा और कल्चर के आधार पे और भी चाहिए। तो फिर जाके पहला जो डिवीज़न हुआ वो देखो, महाराष्ट्र तो बॉम्बे तो बना दिए थे, लेकिन बॉम्बे में गुजराती लोग भी थे। तो वो क्या हुआ कि गुजराती लोग बोले भाई हमको गुजरात बना दो। तो उन्नीस सौ साठ में हम लोगों ने क्या किया, महाराष्ट्र को जो बॉम्बे का प्रांत था, बॉम्बे को दो भागों में बांटा और मराठी लोगों के लिए महाराष्ट्र बना दिया और गुजराती लोगों के लिए गुजरात बना दिया। तो टोटल चौदह पहले राज्य थे, ठीक है। तो एक नया राज्य बन गया, उसका नाम क्या हो गया दोस्तों, गुजरात। और जो बॉम्बे था उसका नाम चेंज होकर क्या हो गया, महाराष्ट्र। तो टोटल अभी पंद्रह राज्य बन चुका उन्नीस सौ साठ तक, ठीक है। ये बस आप क्रोनोलॉजी याद रखिएगा। तो पंद्रहवां राज्य क्या है, गुजरात। उसके बाद हम लोगों ने दादरा एंड नगर हवेली, पहले इस पर कैप्चर था पुर्तगाली का, तो उन्नीस सौ चौवन में जो है पुर्तगाली क्या हुए, लिबरेशन कर दिए हमारे दादरा एंड नगर हवेली को, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। उसके बाद पुर्तगालियों से हम लोगों ने वो एरिया ले लिया, ठीक है। और फिर जाके दसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकसठ से हम लोगों ने दादरा एंड नगर हवेली को यूनियन टेरिटरी बना दिया। तो अब जो है पहले छः यूनियन टेरिटरी थे, तो सातवां यूनियन टेरिटरी दोस्तों हमारा हो गया कौन, दादरा एंड नगर हवेली उन्नीस सौ जो आपका इकसठ में ये बन गया, ठीक है। फिर हम लोगों ने गोवा दमन एंड दीव बनाया, तो उन्नीस सौ इकसठ में हम लोगों ने पुलिस एक्शन के द्वारा जो है पुर्तगालियों से तीन राज्यों को ले, तीन एरिया को लिया, गोवा दमन एंड दीव, ठीक है। और फिर जाके हम लोगों ने उनको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया तीनों को, गोवा को और दमन और दीव को। बाद में जाके गोवा को उन्नीस सौ सतासी में हम लोग उसको राज्य का दर्जा देते हैं उन्नीस सौ सतासी में, और दमन और दीव अभी भी जो है केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। फिर उसके बाद पौंडीचेरी को हम लोगों ने फ्रांस से लिया, ठीक है। और पौंडीचेरी में चार एरिया है, कौन कौन है, माहे है, यनम है, पौंडीचेरी है और कराईकल है, ठीक है। तो फ्रांस ने इसको उन्नीस सौ चौवन में भारत को दे दिया और ठीक है, ये एक्वायर टेरिटरी के रूप में शासन होने लगा। और फिर जाके हम लोगों ने उसको एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया चौदहवां संविधान संशोधन से, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ में। फिर जाके अभी देखो, अभी राज्य नहीं बन रहा है, राज्य अभी हमारा कौन कौन बना है, आपका गुजरात बना है। और गोवा जो है कब बना है, उन्नीस सौ सतासी में बना है, ठीक है। तो अभी उन्नीस सौ सतासी में बना तो बाद में बना, तो अब हमारा टोटल जो है पंद्रह राज्य बन चुका है, ठीक है। और अभी गोवा बाद में बनेगा उन्नीस सौ सतासी में। नागालैंड उन्नीस सौ तिरसठ में बना था, ठीक है। नागालैंड, इसमें हम लोग क्या किए, जो नागा का पहाड़ी थे और जो त्वेनसांग एरिया था उसको असम से हम लोग अलग करके एक नागालैंड का क्षेत्र बना दिए और उसको जो है सोलहवां राज्य का दर्जा दे दिए। तो सोलहवां राज्य कौन था, हमारा नागालैंड था, उन्नीस सौ इकसठ में बना है, ठीक है। और पंद्रहवां राज्य कौन था, गुजरात था, याद रखिएगा।
हरियाणा, चंडीगढ़ और हिमाचल प्रदेश का क्या हुआ, तो सातवां राज्य जो है पंजाब से अलग होके उन हिंदी लोगों के लिए क्या बना दिया, हिमाचल हरियाणा बना दिए उन्नीस सौ छियासठ में, और एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिए चंडीगढ़, ठीक है। साथ ही साथ इसमें जो है ये इसलिए हुआ क्योंकि अकाली दल वाले लोग बोल रहे थे कि हमको अलग से जो है पंजाबी चाहिए और हिंदी वाले बोल रहे थे कि हमको हरियाणा चाहिए। तो सत्रहवां राज्य बन गया हमारा कौन, हरियाणा, ठीक है। और फिर अठारहवां राज्य पहले जो हमारा यूनियन टेरिटरी बना था हिमाचल प्रदेश, अब हम लोगों ने क्या किया दोस्तों, हिमाचल प्रदेश जो पहले यूनियन टेरिटरी था, पंजाब को अलग होकर बना था, अब उससे हम लोगों ने क्या किया, उसको अठारहवां राज्य का दर्जा मिला, ठीक है। तो ऐसे याद कर लो, गुडना हिमाचल, ठीक है, तो गुड गु से हो गया गुजरात और ना से हो गया नागालैंड, तो ये हो गया हमारा पंद्रहवां राज्य, नागालैंड हो गया सोलहवां राज्य, और हिमाचल जो हो गया वो सत्रहवां राज्य, सॉरी गुडना हो गया। उसके बाद हिमा ये क्या बोलते हैं हरियाणा, तो हरी और हिमाचल, गुडना हरी और हिमाचल, ठीक है, तो हरी हो गया और हिमा, तो हरी हरियाणा हो गया सत्रहवां राज्य और हिमाचल हो गया अठारह राज्य। तो गुडना मान लो कोई लड़का है और हरी भी लड़का है और हिम, हिमा भी एक लड़की लड़की है, तो गुडन हरी और हिमाचल, तो पंद्रह राज्य, नागालैंड हो गया सोलह, हरियाणा हो गया सत्रह और हिमा हो गया अठारह, तो अठारह राज्य तक अभी बन चुका है, ठीक है। उसके बाद मणिपुर और त्रिपुरा और मेघालय का देखते हैं, तो उन्नीस सौ बहत्तर में नॉर्थ ईस्ट के मैप में चेंज हुआ दोस्तों, ठीक है, और मेघालय को जो है पूर्ण राज्य का दर्जा मिला और मणिपुर को केंद्र शासित प्रदेश ये सब का जो है, तो जो मणिपुर है और जो आपका जो है त्रिपुरा है, ठीक, और मेघालय है, उनको जो है दोस्तों क्या मिला, राज्य का दर्जा मिल गया दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से जो आपका ये है हमारा मणिपुर है वो इक्कीसवां राज्य बना, टोटल राज्य जो हो गया वो कितना हो गया इक्कीस, तीन राज्य बना, कौन कौन, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय। तो हमने अठारह राज्य देख लिया, तो जो है मणिपुर है उन्नीसवां राज्य बना, त्रिपुरा जो है वो बीस बीसवां राज्य बना और मेघालय जो है इक्कीस राज्य बना, ठीक है। तो अब याद करो गुडन, गुडना मतलब गु से गुजरात, नागालैंड, हरी और हिमाचल, ठीक है। फिर मनी याद कर लो, मनी मणिपुर पहले बना, फिर त्रिपुरा और मेघालय, ठीक है। तो गुडन, हरी और हिमाचल जो है मनी लाने के लिए, ठीक है, मनी लाने के लिए तीनों मेघालय गए, ठीक है। तो गुडन, हरी और हिमाचल मनी लाने के लिए तीनों लोग कहाँ गए, मेघालय गए। तो हो गया हमारा अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस, इक्कीस राज्य आपका कंप्लीट अभी हो चुका है, ठीक है। ऐसे करके याद करना है। और कब बना ये, लगभग हम समझ लो मोटा मोटा जो समय है वो आपका उन्नीस सौ बहत्तर के आसपास का समय है, ठीक है, समझ गए। फिर जाके उन्नीस सौ उनहत्तर में जो हम लोग मेघालय बनाए थे, ठीक है, उसको पूर्ण राज्य का दर्जा दोस्तों मिल मिल गया, ठीक है, समझ में आया। चलिए आगे देखते हैं। तो अभी भी मिजोरम और त्रिपुरा का भी, भी जो है वो अभी यूनियन टेरिटरी ही बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगर सिक्किम का बात करें तो सिक्किम जो उन्नीस सौ सैंतालीस तक इसमें चोग्याल वंश का जो है राजवंश का शासन था, चोग्याल वंश का, ठीक है।
समझ रहे हो। बाद में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद सिक्किम जो है एक प्रोटेक प्रोटेक्टोरेट स्टेट बना, मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके हमारा लगभग उन्नीस सौ चौहत्तर तक, ठीक है, सिक्किम क्या बना दोस्तों, सिक्किम एक जो है रक्षित राज्य बन गया। रक्षित राज्य मतलब सिक्किम को रक्षा पे, विदेश मामले पे और संचार पे शासन करने का पावर नहीं है। रक्षा, विदेश मामला और संचार जो है वो जिम्मेदारी भारत सरकार की हो गई, बाकी चीज़ मामला सिक्किम देखता था उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ चौहत्तर तक। बाद में हम लोगों ने क्या किया, पैंतीसवां पैंतीसवां संविधान संशोधन से उन्नीस सौ चौहत्तर में हम लोगों ने सिक्किम के लिए एक नया स्टेटस दिया और उसको बना दिया एसोसिएट स्टेट। क्या बनाया, एसोसिएट स्टेट बना दिया, ठीक है, और उसके लिए आर्टिकल टू ए भी हम लोग दे दिए। बाद में हम लोगों ने क्या किया, सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा में दे दिया अड़तीसवां छत्तीसवां संविधान संशोधन से उन्नीस सौ पचहत्तर में, और बाईसवां राज्य क्या बन गया, सिक्किम बन गया, ठीक है। तो गुडन, हरी, हिमाचल, ठीक है, ठीक है, मनी लाने के लिए तीनों कहाँ गए, मेघालय गए, इतना याद हो गया, ठीक है। और सिक्किम को याद कर लो बाईसवां राज्य, ठीक है। उसके बाद हमारा जो है मणिपुर, वो मिजोरम, अरुणाचल और गोवा है। तो गोवा तो आपको पता है, वो आपका जो है पूर्ण राज्य का जो उसको दर्जा मिला वो नाइनटीन एटी सिक्स के आसपास मिला, nineteen eighty six, nineteen eighty seven के आसपास मिला है। तो गोवा जो है दोस्तों वो आपका पच्चीसवां राज्य बन गया, ठीक है। और तेईसवां राज्य हमारा बना मिजोरम, चौबीसवां राज्य बन गया अरुणाचल और गोवा हो गया, ठीक है। तो मिजोरम हो गया तेईसवां, अरुणाचल हो गया चौबीस और ये हो गया पच्चीस। तो पच्चीस राज्य दोस्तों अभी तक बन चुका है। मिजोरम, इसको याद कर लो मैग, एम ए जी मैग, ठीक है। तो मिजोरम, अरुणाचल और गोवा, ठीक है। तभी हम लोगों ने क्या देखा, गुडना, हरी, हिमाचल, ठीक है। मनी लाने के लिए तीनों त्रिपुरा कहाँ गए, आपका मेघालय गए। वहाँ से, वहाँ से का याद कर लो सिक्किम, वहाँ सिक्किम हो गया, वहाँ से सिक्किम, से का सिक्किम याद कर लो सिक्किम, ठीक है। वहाँ से उन्होंने मग, मग लाया, क्या लाया, मग, मग में जाके मनी लेके आ रहे हैं। तो मग मतलब मिजोरम, अरुणाचल एंड गोवा, याद हो गया। तो ये हो गया टोटल जो है चौदह राज्य बन चुका था। गुजरात हो गया पंद्रह, नागालैंड हो गया सोलह, हरियाणा हो गया सत्रह, हिमाचल हो गया अठारह, मणिपुर हो गया उन्नीस, त्रिपुरा हो गया बीस, मेघालय हो गया इक्कीस, सिक्किम हो गया बाईस, ठीक है। तेईसवां राज्य हो गया हमारा मैग, मैग मतलब मिजोरम, ए मतलब अरुणाचल, जी मैंने गोवा। तो टोटल हमारा पच्चीस राज्य दोस्तों बन चुका है लगभग समझ लो कि नाइनटीन एटी सेवन तक। पहले अरुणाचल प्रदेश और हमारा जो मिजोरम ये सब था वो सब था केंद्र शासित प्रदेश था, ठीक है, जिसके और हिमाचल प्रदेश भी केंद्र शासित प्रदेश था। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, हम लोग जो है तीन राज्य और बनाएंगे, छ उ झा, छ उ झा याद कर लो, छत्तीसगढ़, उड़ी, ये आपका उत्तराखंड एंड झारखंड, छ उ झा। ये 2000 में तीन राज्य बन गया, तो टोटल जो हमारा अभी तक 25 राज्य बन चुका है। तो छब्बीसवां राज्य बना है छत्तीसगढ़, सत्ताईसवां राज्य बना है यूपी से अलग होकर उत्तराखंड, ठीक है, और अट्ठाईसवां राज्य बिहार से अलग होकर क्या बन गया, झारखंड बन गया। तो हमारा 28 राज्य हो चुका है। उनतीसवां राज्य हमारा क्या था आपका तेलंगाना, जो 2014 में बना है, ठीक है, तेल, तेलंगाना। इसके पहले आपको पता है कि जो है चंडीगढ़ वंडीगढ़ भी दोस्तों बन चुका है। फिर हम लोगों ने क्या किया, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख को जो है अलग किया। तो उससे हमने क्या किया, जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख जब किए तो एक राज्य घट गया, तो टोटल अभी अट्ठाईस राज्य हो चुका है। उनतीस राज्य तेलंगाना मिला के था, अब जम्मू कश्मीर राज्य घट गया तो ये हट। अभी केंद्र शासित प्रदेश कितना है टोटल, आठ है, जिसमें हम लोग दादरा नगर हवेली दमन दीव को मिला दिए हैं, ठीक है, और लद्दाख अलग है, मतलब ये हमारा जम्मू एंड कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है और लद्दाख जो है वो अलग केंद्र शासित प्रदेश है। तो इस तरह से टोटल हमारे पास अट्ठाईस जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है, और जो हमारा ये है क्या बोलते हैं राज्य जो है वो टोटल अट्ठाईस है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अब हम देखेंगे कि राज्य का, तो आपको पूरा क्रोनोलॉजी बस हमने याद करी, ऐसे याद कर लो, गुडना हरी हिमाचल जो है मनी लाने के लिए तीनों लोग मेघालय गए, ठीक है, वहाँ से से मैंने सिक्किम, वहाँ से है ना, वहाँ से मग में, मग मतलब मिजोरम, अरुणाचल, गोवा, और फिर छऊझा, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड एंड झारखंड और तेलंगाना तो याद ही रहेगा, और जम्मू एंड कश्मीर वाला। तो, तो टोटल आपको क्रोनोलॉजी पता चल गया कौन कब बना, ये आपको अरेंज करने भी दे सकता है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए अब देखिए, अब आर्टिकल तीन के अंदर जो है नाम भी परिवर्तन किया जाता है, पार्लियामेंट नाम को परिवर्तन कर दिया कर सकता है। जैसे हम लोग मद्रास का नाम चेंज करके तमिलनाडु रखें, है ना, मैसूर का नाम चेंज करके कर्नाटक किए, लक्षद्वीप, मिनिकॉय और अमिनीदीव आइलैंड का नाम चेंज करके चेंज करके हमने लक्षद्वीप रखा। फिर उसी तरह यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली का नाम चेंज करके हम लोगों ने national capital territory of Delhi किया, है ना। उत्तरांचल का नाम चेंज करके हमने उत्तराखंड किया, पौंडीचेरी का नाम चेंज करके हमने पुडुचेरी किया, उड़ीसा का नाम चेंज करके हमने ओडिशा किया। तो नामों में हम लोगों ने दोस्तों चेंज परिवर्तन किया, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि पर वर्तमान में हमारे पास टोटल ट्वेंटी एट स्टेट हैं, अट्ठाईस राज्य हैं, और पहले टोटल जो है नौ केंद्र शासित प्रदेश थे, है ना। लेकिन अब जो है नौ केंद्र शासित प्रदेश नहीं है। हम लोग क्या किए हैं, जो दादरा नगर हवेली और दमन एंड दीव है इसको मर्ज करके एक बना दिए, तो टोटल हमारा आठ जो है केंद्र शासित प्रदेश और टोटल अट्ठाईस जो है हमारा राज्य बना। ये लिस्ट आप देख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये जो है आपका एक टेबल है, वो बस देख लीजिएगा, बाकी उतना इसमें काम का नहीं है। बस ये वाला आपको ध्यान रखना है कि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन जो एक्ट है उससे आंध्र प्रदेश नहीं बना, आंध्र प्रदेश के लिए अलग से कानून है, आंध्र प्रदेश एक्ट उन्नीस सौ तिरपन वाला, और ये पहला राज्य था जो भाषा के आधार पर बना था। बाकी ये सब जो है उतना कुछ काम का नहीं है, ये थोड़ा देख लीजिएगा, जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है कि चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश जो है स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट उन्नीस सौ छप्पन के तहत बना था, ठीक है। बस यही चीज़ है, समझ में आया।
बाकी और इतना कुछ काम का नहीं है, क्लियर। <clears throat> ठीक है, बाकी ये सब उतना कुछ काम का नहीं है, बाकी जो एक्सप्लेन किया ऊपर वाला वही इसमें लिखा है, बाकी ये सब उतना ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ठीक है, समझ में आया। तो हमारा ये चैप्टर नंबर सिक्स हो गया। इसमें जो मोटा मोटा काम का है बस वही आपको समझना है और कुछ इसमें काम का कुछ नहीं है, ठीक। अब हम लोग जो है नेक्स्ट चैप्टर जो है वो कल करेंगे दोस्तों। ये आज हम लोगों ने डे टू में डे तक दो दिन में हम लोग पांच चैप्टर कर चुके हैं और हमारा सैटरडे संडे तक है पूरा पॉलिटी खत्म करने का, तो वो कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, गॉड ब्लेस यू दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय।